हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो कैसे आप सो भी बढ़िया है ना तो सम्तिंग ये मीच वैनल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे साबुदाने की किचडी की जो वृत में खाया जाती है आप बिना वृत के भी से खा सकते हैं यह तो खाने में बहुत टेस्टी लगती ह मुझे तो बहुत पसंद है आपको भी पसंद है तो चलिए रिष्टी पी शुरू करते हैं इसके लिए मैंने साबुदाने को तीन से चार बार साफ पानी आने तक अच्छे से दो कर पानी डाल कर इस तरह चे से साथ गंटों के लिए भीगा कर रख लिया था अभी हम एक ग और इसे दरदरा पीसना है फूरा पारिक में करना इस तरह से अब इसे साग मे रख दीजिए एक पैन गरम करें इसमें घी डाले जैसे ही घी घेरम हो जाए इसमें एक छोटी चे मजीरह डाल दे और थोडे से करीपता डाल दे जैसे यह चटोक ने लग जाए अभाईगी इ ने इस तरह से चौप कर लिया है यह इसमें डाल कर अच्छे से भून दीजिए अगर आप चाहे तो आलू को उबाल कर भी यूज कर सकते हैं पर मैं आज इसे कच्छे आलू से बता रहे हूं देखिए बीच-बीच में चलाते हुए आलू को अच्छे से गल जाने दीजिए त देखिए कि अमने थोड़ा सा हरी मिच में डाला है अब देखते हैं आलू गलाय कि नहीं एक आलू को मैं तोड रहे हूं देखिए अच्छे से गल चुका है अब इसमें जो हमने हरी मिच और पली का पावडर किया था वह डाल कर अच्छे से दो मिनिट भून दीजिए वह साबुदाना जितना अच्छे से आप धोके भीगाएंगे ना उतनी अच्छी से आपके खिछोड़ी खीली खीली बनेगी मुझे इसमें थोड़ा की कम लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा और डाल दिया देखिए एक एक डाना कितना अलग अलग है एक दूसरे से अच्छे से मिला दीजिए सबकोच बस गर्मा गरम सर्फ कर दीजिए आप इसे दहें के साथ भी सर्फ कर सकते हैं वैसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है देखिए खिली-खिली साबुदाने की किछडी थैयार है बिलकुल भी चिपकी नहीं है बहुत अच्छी सी ब वीडियो को एक लाइक कर दीजिए थैंक्स पर वाचिंग लेट्स मित इन अनेदर वीडियो दोंट फरगे टो सब्सक्राइब बाई